तो दोस्तों अभी हम लोग जा रहे हैं हॉस्पिटल gyan bhai से मिलने के लिए। काफी दिनों से मैं इधर ही हूँ लखनऊ पे, और एक्चुअली क्या हो गया था कि gyan bhai का एक्सीडेंट हो गया था। आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी होगा, किसी को पता भी नहीं होगा। ए, कैसे हुआ था वो चीज़ पता नहीं होगा। जब एक्सीडेंट हुआ था तब मैं सनम भाई साथ में ही थे। अ, नेपाल से gyan bhai हम लोग लौट रहे थे लखनऊ के लिए। काफी टाइम से मिलने का प्लानिंग कर रहे थे, लाइक होता नहीं इधर घूमने जाएंगे, वहां जाएंगे, ये करेंगे। आप लोगों ने रैंक पुश करते हुए तो देखा ही होगा, आयुष भाई मैं gyan bhai रैंक पुश करते रहते थे। फिर मिलने का प्लान हुआ था, मिलने आए थे, लखनऊ आए थे, आयुष भाई से मिले थे, सुनीता से मिले थे, फिर मेरे से मिलने के लिए नेपाल आए थे। होता है ना, बहुत प्लान किए थे, ये करेंगे वो करेंगे।
बहुत बहुत दिनों से बोले हुए थे आयुष से टेन मिलियन होगा तो मैं सबसे मिलने आऊंगा।
हाँ, बहुत। हाँ, सबको एक, एक हिसाब से मान लो खुश रखना चाहते थे। लाइक मेरे से भी मिलने उधर नेपाल आए, लाइक और टाइम सनम भाई ओनली आते थे, मिलने लेके चले जाते थे। अ, इस टाइम मतलब टोंडे को भी खुश रखूंगा, मिलूंगा, परिवार से मिले, ठीक है, आए मिले हमसे सबसे, काफी खुश थे gyan bhai।
बहुत।
कितने आप लोगों ने gyan bhai का रील भी देखा होगा, सुनीता के साथ, आयुष भाई के साथ बनाए थे, सनम भाई के साथ बनाए थे। फिर क्या हुआ कि उसी दिन आए, ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल का बात है ये, आ, रात के नौ बीस के आसपास है, रात के नौ बीस के आसपास हम लोग पहुंचने वाले थे लखनऊ, बाराबंकी करके इधर जगह है एक, ठीक है, जस्ट लखनऊ पहुंचने से पचास किलोमीटर दूर है, ठीक है, उधर। तो हम लोग साइड में गाड़ी खड़-, खड़ी करके ब्लूटूथ कनेक्ट कर रहे थे, म्यूजिक सुनना है करके। तभी मतलब, अ, ड्राइवर आगे सीट में थे, ऐसे आगे सीट में, और gyan bhai मैं इधर सीट में बैठे हुए थे। इनोवा था, बुक किया हुआ था, सनम भाई और एक दोस्त पीछे बैठे हुए थे, ठीक है। तो सुसु करना है करके ड्राइवर भी निकल गए, gyan bhai भी निकल गए, और आगे से मेरी वाइफ थी वो भी निकल गए। और हम लोग, मैं इधर ही था, मैं ब्लूटूथ कनेक्ट करके आवाज बढ़ा रहा था, ग-, सनम भाई और दोस्त उधर पीछे थे। तो ये सीट खोल के वो बाहर आ सकते हैं, ठीक है। एक सेकंड का टाइम था, जस्ट उतरे थे gyan bhai, उतरते ढक से हमको हिट हुआ, हमारा गाड़ी ना खाड़ी में, खाई में गिर गया नीचे, है ना, खड्डा टाइप का कुछ था।
हाईवे के साइड में जो गड्ढे होते हैं
हाई-, हाईवे के साइड में जो गड्ढे होते हैं ना, फेंस, उधर फेंस, लोहे का फेंस ऐसा लगा हुआ था, उसको तोड़ के नीचे एक झटके में गया, ऐसा झटका हमको लगा, पता ही नहीं चला कि किसने मारा, कैसे ठक्कर हुआ।
उसको तोड़ते हुए,
तभी सनम भाई चिल्लाने लगे, gyan bhai को देखो, gyan bhai को देखो। दरवाजा मैं ओपन करने के लिए कोशिश किया, ये दरवाजा खुल नहीं रहा था, इधर वाला लेफ्ट वाला दरवाजा खुल रहा था। दरवाजा खोल के जैसे तैसे ऊपर गया तो हाईवे में जाते ही ऊपर जाते ही सड़क के किनारे gyan bhai ऐसे ऐसे पाँव करके बैठे हुए थे, एक पाँव उसी टाइम कट गया था और चोट लगा हुआ था। मैं जस्ट, जस्ट ऊपर गया तो बोले थे कि टोंडे भाई देखो ना ये क्या हो गया, यही बोले सब, बिलीव ही नहीं हुआ, बि-, बिलीव ही नहीं कर सकते थे वो, वो, मतलब आंखों को बिलीव ही नहीं हो रहा था कि सपना देख लिया, क्या हो गया, ऐसे कैसे हो गया।
मतलब उनको भी एक तरह से उस टाइम लाइक अभी भी कोई पूछता है क्या हुआ, हम बताते हैं ऐसे हुआ, तो एक बार में कोई लगता ही नहीं कैसे हो सकता है, मतलब ये।
हम्म, हमको तो स्टार्टिंग में लग रहा था ट्रक ने मारा। सनम भाई का चश्मा गिर गया था जब एक्सीडेंट हुआ, तो चश्मा गिर के आगे चला गया था, तो सनम भाई देख नहीं पा रहे थे। सनम भाई को लग रहा था कि मतलब हमारी गाड़ी को भी उधर से कुछ इसमें गिर गया है, शीशा वगैरह टूट गया है जैसा। गाड़ी को कुछ नहीं हुआ था, जस्ट चोट लगी थी पीछे से, होता ना ठक्कर लगने से, और गाड़ी नीचे खाई में गिरा हुआ था। फिर gyan bhai को हॉस्पिटल लेने के लिए होता है ना, हम लोग एम्बुलेंस को वगैरह कॉल करने लगे, ये वो ना एंबुलेंस आया उस टाइम सही टाइम पे। फिर एक मतलब होता है ना, बहुत सारी गाड़ियों को जो हाईवे से पास बाई करते हैं, वो गाड़ियों को पूछा कि भाई हमको हॉस्पिटल तक छोड़ दो, ऐसा ऐसा हुआ है। हेल्प ही नहीं कर रहे कोई, ऐसा हेल्पलेस लाचार क्या है बोले, वो फील किए। उस टाइम सनम भाई, आयुष भाई लोगों को कॉल करा, कॉल किए, सबको कॉल किए, सब लोग उधर आए। फिर मैं एक गाड़ी वाला था उधर, ऐसा खाली था मिनी वैन टाइप का, उसको बोले कि भाई हम आपको पचास हजार देंगे, प्लीज हमको हॉस्पिटल तक छोड़ दो। वो बंदा काफी अच्छा था, उसने भाई छोड़ा भी और एक होता ना हिम्मत भी दिया कि ज्ञान भाई बोल रहे थे कि, कि मतलब कुछ नहीं होगा ज्ञान, आपका नाम क्या ज्ञान, कुछ नहीं होगा तेरे को बोले थे।
हाँ ज्ञान तेरे कुछ नहीं होगा।
अबे ज्ञान भाई तो क्या कर रहे थे, ऐसा होता ना खुद का ये हमारा तो दिमाग ही ब्लैंक हो गया था, खुद ही वो कुछ मांग के खुद का बाँध रहे थे ब्लड रोकने के लिए, मैं बच जाऊँगा टोंडे भाई, हॉस्पिटल मेरे को जल्दी से ले चलो, हमको जल्दी से ले चलो।
खुद का खुद का पैर खुद से बाँध रहे थे, खून ना निकले ज़्यादा।
और जिस एंबुलेंस एक आधी रास्ते आके एक एंबुलेंस मिला, हॉस्पिटल में रुके थे, उधर सर्जरी नहीं कर रहा था क्योंकि कोई नहीं था, डॉक्टर ही नहीं था उधर। तो फिर उधर से एटलीस्ट एंबुलेंस बुला लिया उन लोगों ने, एंबुलेंस में डाल के हम लोग आए। फिर अराइज हॉस्पिटल आए थे, उधर नहीं किया ऑपरेशन, फैमिली के कॉन्सेंट चाहिए बोला था, तब फैमिली मेंबर कोई आए नहीं थे। फिर हमने भाभी भैया को कॉल किया, ज्ञान भाई के, वो लोग दूसरे सुबह सुबह आए, तब तक हम लोगों ने हॉस्पिटल का नाम बोले ना बोले ना हॉस्पिटल हम्म तो फिर इधर बीच में एक हॉस्पिटल था, वो रास्ते के बीच में, तो वो हॉस्पिटल में अपन लोगों ने एडमिट किया,
नहीं। उसमें ही पुलिस वाले उन्होंने हेल्प की करने में।
सबने हेल्प किया दोस्तों। फिर डॉक्टर तो पहले बोल रहे थे कि नहीं बच पाएँगे टाइप का, चांस नहीं है टाइप का।
चांस नहीं है। तो उस टाइम तो हमारा कुछ दिमाग ही नहीं चल रहा था कि
ज्ञान भाई ने बहुत अच्छे से फाइट किया ये चीज को, होता है ना, उनका वो हिम्मत साहस सब, उन्होंने हिम्मत दिखाई बहुत।
बहुत ज़्यादा। डॉक्टर ने बोला था कम से कम डेढ़ से दो दिन में उनको होश आएगा, लेकिन gyan bhai मतलब अंदर से इतना लड़े, वो चार से पाँच घंटे में होश ला होश ला दिए।
अभी उन अभी भी उनका माइंडसेट इतना पॉजिटिव है, लाइक हम जाते हैं तो भी होता है ना, हंस जाते हैं, मजाक करते हैं, पुष्पा झुकेगा नहीं साला बोलते हैं, वो अंदर से बहुत ज्यादा पॉजिटिव है।
हम्म।